हाय फ्रेंड्स, सो आज का ये जो मेरा टॉपिक है वो मेरा सबसे फेवरेट टॉपिक है, क्योंकि ये टॉपिक का नाम है candid wedding photography. मैं दस साल से वेडिंग फोटोग्राफर हूँ और मेजरली candid photography करती हूँ। तो आज के ये वीडियो में हम जानेंगे कि आप बेहतरीन कैंडिड वेडिंग फ़ोटोज़, जो आजकल का सुपर हिट मतलब ओवर the top Insta का जो टॉपिक है ना, वो आपको क्रैक करना है। तो आइए देखते हैं। तो candid wedding photography होती क्या है? तो यार सालों से जो फोटोग्राफी चलती थी ना, जहाँ पे अरे साइड आ जाओ, अरे साथ में आ जाओ, अरे ये सारी सेरेमनीज ले लो, तो ये सारी जो फोटोग्राफी है जो वेडिंग फोटोग्राफर करते हैं वो तो इम्पॉर्टेंट है ही है, ये तो आपको चाहिए ही। पर ये जो दिल के इमोशंस होते हैं, जो इतना खर्चेदार डेकोरेशन होता है, जो फैमिली के बीच में जो ये इंटीमेट मोमेंट्स होती है, कपल के बीच का जो ये रोमांस होता है, इसको सबसे बेस्ट और स्टोरी टेलिंग वे में प्रेजेंट करना और कैप्चर करने का काम एक कैंडिड वेडिंग फोटोग्राफर का होता है। तो अब हम ये समझेंगे कि आपको ऐसी फोटोग्राफी करने के लिए कौन से इक्विपमेंट्स चाहिए। देखिए, बहुत सारे फोटोग्राफर्स इतना सारा इक्विपमेंट लेके जाते हैं कि ऐसा लगता है कि वो लोग उसमें ही उलझ गए हैं। ये कैमरा से वो कैमरा, ये लेंस से वो लेंस, ये इससे उससे। आप का जो पूरा ध्यान तो जो इमोशन है, जो स्टोरी टेलिंग इमेज है, जो जो वो जो इफ़ेक्ट है, उस पर ध्यान देना चाहिए, ये सारे इक्विपमेंट्स पर नहीं, राइट। तो मैं यूजुअली एक फाइव डी मार्क फोर का कैमरा, जो एक फुल फ्रेम कैमरा, भी ये फुल फ्रेम कैमरा क्या है वो सब आपको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में समझाएंगे, पर अभी हम लोग ये समझ लेते हैं कि कौन से कौन से इक्विपमेंट्स आप यूज़ कर सकते हो। तो यार एक फुल फ्रेम कैमरा, तीन lenses, seventy two hundred, twenty four one nought five और fifty M M lens. That's it that's it that's what I use as a photographer. बहुत सारा तामझाम नहीं होना चाहिए, फोटोग्राफर की आंखें और उसकी वो स्टोरी टेलिंग इंस्टिंक्ट, उसके लिए आपको मेहनत करनी है। अभी आप बताओगे बस इतने ही इक्विपमेंट्स की ज़रूरत होती है, ये तो है मेरे पास, पर मेरे फ़ोटोज़ ऐसे क्यों नहीं आते हैं? रुको रुको, इसके अलावा भी आपको कुछ कुछ चीज़ें ऐसी चाहिए होती है, छोटी मोटी चीज़ें, जिसकी वजह से आपकी जो ये फोटोग्राफी है वो ऐसे ऊपर आ जाएगी। और वो क्या क्या है? जब आप कैंडिड फ़ोटोज़ खींचते हो उसमें कुछ डेप्थ ऑफ फील्ड की इमेजेस के लिए आपको आ, मिर्ची Lights या क्रिस्टल बॉल या फिर वहाँ पे जो फूल पड़ा रहेगा या फिर कोई ऐसा कपड़ा रहेगा जिसके वजह से आपको ऐसी कोई इफ़ेक्ट मिले कि वो पूरी इमेज को डेप्थ दे दे। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। जो लेंस आप यूज़ कर रहे हो वो शैलो डेप्थ ऑफ फील्ड मतलब एफ वन पॉइंट एट या F two point eight support करे वैसा होना चाहिए, क्योंकि ये जो डेप्थ ऑफ फील्ड की इफेक्ट है और पीछे का जो बैकग्राउंड ब्लर करना है वो उससे ही होगा।
मैंने आपको तीन लेंसेज बोले थे, वो तीनों लेंसेज का एक कॉम्बिनेशन है। एक में क्या हो रहा है सेवेंटी टू हंड्रेड में, जहाँ पे आप सारे क्लोजअप मोमेंट्स खींच रहे हो, दूर से एक बांस की नज़र देख के ये सारे स्टोरी टेलिंग फ़ोटोज़ ले रहे हो। Twenty four one nought five का जो लेंस है उसमें हम क्या कर रहे हैं, सारे जो मोमेंट्स हो रहे हैं सेरेमनीज़ में, डांस के वक्त जो ये ड्रामा हो रहा है, उसको आप थोड़ा सा मीडियम वाइड मीडियम वाइड में कैप्चर कर रहे हो। और जो आपका ये फिफ्टी एम एम लेंस है वो सारे जो ब्यूटीफुल शॉट्स होते हैं, जो गेटिंग रेडी का वो स्प्रे शॉट होता है या जो सिर्फ आंख पे फोकस होना है और सब कुछ ब्लर हो जाता है, ये सारे जो ब्यूटीफुल जो ब्यूटी शॉट्स होते हैं वो सारा कुछ हम लोग फिफ्टी एम एम के लेंस से ले लेते हैं। काफ़ी लोग मुझे आके कहते हैं कि यार पर candid photography करने के लिए तो वैसे ही Lights चाहिए होती है और लाइटिंग इक्विपमेंट्स चाहिए रहते हैं। बिल्कुल चाहिए होते हैं, क्योंकि लाइटिंग के बिना तो कोई भी फोटोग्राफी पॉसिबल नहीं है। पर आपको ये समझ में ना है कि आप कौन से कौन से लाइटिंग इक्विपमेंट्स आपको wedding photography करते वक्त अच्छे पड़ेंगे। देखिए, सबसे पहला आता है नेचुरल लाइट। अगर आपकी जो ये वेडिंग है वो नेचुरल लाइट में है तो आप भाई जंग जीत गए। पर अगर ऐसा हुआ कि नहीं, क्लोज्ड इंडोर में है, ट्राई कीजिए कि आप कपल को नेचुरल आउटडोर लाइट में लेके आएँ और वहाँ पे उनका कपल फ़ोटोशूट करें, ब्राइडल फ़ोटोशूट करें, राइट। तो ज़्यादातर नेचुरल लाइट को आपकी फ़ोटोग्राफी में इन्वॉल्व करें। अगर आप नहीं इन्वॉल्व कर पा रहे हो तो भी आपके पास एक पॉसिबिलिटी है जहाँ पर आप विंडो ओपन करके विंडो से ब्राइड के और कपल के फ़ोटोज़ ले सकते हो। बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत ही स्वीट लगता है, क्योंकि नेचुरल लाइट से बेस्ट लाइटिंग कोई और हो ही नहीं सकती। इसके बाद आता है कि आपको कौन से कौन से लाइटिंग इक्विपमेंट्स यूज़ करनी होती है। मैं तो usually porta light, L E D light और फ्लैश लाइट्स, ये तीन चीज़ें यूज़ कर रही हूँ। जब आप मंडप के अंदर होते हो, ठीक है, आप शादी का मंडप रहता है या ऐसी कोई जगह रहती है जहाँ पे वीडियोग्राफर भी आपके साथ काम कर रहे हैं, ट्राई कीजिए कि आप पोटा लाइट यूज़ कर लें। पोटा लाइट में क्या होता है, जो दो लाइट आप लगाते हो उसमें क्या हो रहा है ना कि जो वीडियोग्राफर होता है उनको भी अच्छा पड़ता है, उनको भी एक कंटिन्यूस सोर्स ऑफ लाइट मिलती है और आपको भी अच्छी खासी दो हज़ार वोल्ट, मतलब दो लाइट लगाओगे तो दो हज़ार वोल्टेज की लाइट मिल जाती है, जो काफ़ी हो जाती है आपकी फ़ोटोग्राफी शार्प और अच्छी दिखाने के लिए। अगर आपको लगे कि नहीं यार, मतलब पोटा लाइट में कुछ येलो येलोइश टोन आ रहा है, पर एक्चुअली आपको आपका white balance three thousand two hundred रखना चाहिए, फिर भी अगर आपको ऐसा कुछ फील आ रहा है कि नहीं जैसा चाहिए वैसा डेप्थ या इफेक्ट जो कहते हैं कि जो थोड़ा हार्ड लाइट इफेक्ट आ जाए, उसके लिए आप एल ई डी लाइट यूज़ कर लो, तब भी वीडियोग्राफर को अच्छा पड़ेगा, आपको भी अच्छा पड़ेगा। काफ़ी मिनिमल अमाउंट में आपको एक एल ई डी लाइट मिल जाती है, मस्त आपके जो कैमरा बैग होती है उसमें ऐड भी हो जाएगी। और फिर भी आपको लगे कि नहीं यार मुझे तो फ्लैश लाइट, स्टूडियो लाइट ये सब यूज़ करना है, हमेशा ऐसे सारे लाइट इक्विपमेंट्स आपके साथ रखिए जो हैंडी रहें। आप एक जगह से दूसरी जगह शूट करने जा रहे हो, आप अंदर स्टूडियो में काम नहीं कर रहे हो कि दो दो स्टूडियो लाइट वगैरह सब लगा रहे हो। देखो पॉसिबिलिटी है तो करो, पर the thing is हो सके उतना हैंडी चीज़ें रखो। अभी गोडोक्स का जो लाइट मैंने अभी लिया था, गोडोक्स ए डी टू हंड्रेड का लाइट मस्त चलता है। दो लाइट लगा दिया, आपको स्टूडियो लाइट जैसा ही इफेक्ट मिलेगा। जो फ्लैश यूज़ करते हो, जो अपना कैनन का फ्लैश आता है उसको भी आप यूज़ कर सकते हो। मतलब मैं कैनन यूज़ कर रही हूँ उसके लिए मैंने कैनन का फ्लैश लिया, आप जो भी ब्रांड यूज़ कर रहे हो उसका आप फ्लैश यूज़ कर लो। अभी हर जगह पे आप सनलाइट डाल रहे हो, हर जगह पे आप एल ई डी या फ्लैश लाइट डाल रहे हो, कोई वेरिएशन ही नहीं है, तो आप कैंडिड फोटोग्राफर कैसे बनोगे? एक अच्छा कैंडिड वेडिंग फोटोग्राफर ये होता है जो हर अलग अलग लाइटिंग इक्विपमेंट्स को लेके सिचुएशन के हिसाब से उसको यूटिलाइज करके फोटोग्राफी करता है। जैसे मैंने मंडप में पोर्टा लाइट बोला, जो ब्राइडल पोर्ट्रेट रहता है उसके लिए मे बी आप आउटडोर लाइट यूज़ कर सकते हो, पर अगर आपको एक सुंदर सा ब्यूटीफुल कपल फोटो खींचना है, शायद मैंने एल ई डी लाइट यूज़ कर लिया, हो सकता है, डिपेंड करता है, मैं दोनों तीनों चीज़ें यूज़ कर लूँ। तो आपको ये डिसीजन लेना है कि आप आपकी क्रिएटिविटी के हिसाब से कैसे शूट करोगे। अब मैंने बता दिया कि यार मैं क्या क्या करती हूँ, मैं कैसे कैसे करती हूँ, मैंने स्क्रीन पे आपको दिखा भी दिया कि इस टाइप के फ़ोटोज़ आएंगे, अच्छे लग रहे हैं। पर ना इतना समझाने के बाद भी ना लोगों को एक क्वेश्चन होता है, यार पर ऐसा क्रिएटिविटी मैं लूँ कैसे, मैं ऐसा सोचूं कैसे, मैं कैसे ऐसे फ़ोटोज़ लूँ। चलो ये सारे इक्विपमेंट्स मेरे पास आ गए, ये सारी लाइटिंग सेट कर ली, पर मुझे पकड़ में नहीं आ रहा है कि मैं कैसे मतलब वो शॉट लूँ, राइट। रिसर्च एंड एक्सपीरियंस, बस आपका काम हो गया, आपकी नैया पार लग गई। जब मैंने स्टार्ट किया था फोटोग्राफी, तो only thing which I did is I used to research a lot. मतलब इंस्टाग्राम ले लो, गूगल ले लो, जहाँ पर भी पॉसिबल है, जितने भी फोटोग्राफर्स हैं, मैं तो यूजुअली उसको स्टॉक ही करती थी, स्टॉकिंग करती थी, मतलब कौन से फ़ोटोज़ है, कितना अच्छा फ़ोटो खींचा है उसने, वो फ़ोटो कहाँ पे कैसे क्या, मैं स्क्रीनशॉट इतने फ़ोन में लेके रखती थी, ठीक है। ये हो गया मेरा रिसर्च। फिर मैं क्या करती थी, उस टाइप के फ़ोटोज़ लेने का ट्राई करती थी। मेरी इंस्टीट्यूट में जहाँ पे मैंने सीखा था, वहाँ पे मुझे एक चीज़ बहुत अच्छे से सिखाई गई थी, enacting a picture is also an art. मतलब आप बोलोगे यार ये फ़ोटो जैसा मैं फ़ोटो लूँ, यार नहीं, मैं तो अपनी क्रिएटिविटी दिखाना चाहता हूँ। ऐसे ही क्रिएटिविटी नहीं आएगी। पहले आप वो तो सीखो कि उसने कैसे लेके दिखाया है, उसने लिया मतलब आप ले सकते हो। ट्राई करो, ट्राई करना और उस टाइप का फ़ोटो लेना भी एक आर्ट होता है, ठीक है। जैसे जैसे आप ट्राई करोगे आपका आर्ट बनता जाएगा, और एक दिन जब आपका आर्ट बन गया, ऑटोमेटिकली आपका जो वो आर्टिस्ट दिमाग है ना, वो आगे आ जाएगा, एंड फिर आपके एक स्टैंडर्ड स्टेटमेंट पिक्चर्स बाहर आएंगे। तो उस चीज़ के लिए आपको क्या होता है, एक्सपीरियंस। तो पहले आएगा रिसर्च और फिर आएगा एक्सपीरियंस, और फिर ये दोनों को इंटैक्ट रख के आपको कंटिन्यूसली वो उस पर काम करते करते अपडेट होते रहना है।
ऐसे आप एक अच्छे कैंडिड वेडिंग फोटोग्राफर बन पाओगे। तो इसके बाद आता है, ठीक है हम लोग रिसर्च कर लेंगे कर लेंगे, पर कैमरा में क्या सेटिंग रखने हैं, ये एक बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है कि मैं क्या कैमरा में सेटिंग रखूँ। मैं अपना सेटिंग आपको समझा देती हूँ, फिर आप आपके हिसाब से ट्रायल एंड एरर कर सकते हो। मैं ए वी मोड यूज़ करती हूँ, एपर्चर प्रायोरिटी मोड, जहाँ पर मैं एपर्चर जो है वो अपने एंड से सेट करती हूँ, शटर अपने आप डिसाइड होता है, और I S O लगभग अगर मैं स्टूडियो लाइट यूज़ कर रही हूँ या फ्लैश लाइट यूज़ कर रही हूँ तो सौ से चार सौ के बीच में होता है, सनलाइट में भी सौ से चार सौ के बीच में होता है, पोर्टा लाइट रहता है तो पकड़ लो दो हज़ार के अंदर आ जाता है। पर अगर ऐसी कोई सिचुएशन है जहाँ पे लाइट बहुत कम है, फुल फ्रेम कैमरा है, मेरे मेरा मेरा जो रेंज है I S O का काफ़ी अच्छा है, तो मैं और थोड़ा सा ऊपर शिफ्ट करती हूँ। ट्राई करो, अवॉइड करो शिफ्ट करना ऊपर, but this is how I work out. अभी जो वाइट बैलेंस है उसके लिए भी एक अलग से वीडियो बन रहा है, यही वीक में अपलोड होने वाला है, प्लीज़ चेक it out. काफ़ी फोटोग्राफर्स आपको बोलेंगे यार आप कैंडिड वेडिंग फोटोग्राफर हो, मैनुअल मोड पे ही फोटोग्राफी करना चाहिए। ठीक है, मैनुअल मोड पे फोटोग्राफी करो, आपको जम रहा है, आपको सही लग रहा है, आपकी फोटोग्राफी सही से हो रही है, मैनुअल मोड पे करो। मुझे मैनुअल मोड पे भी जमता है, पर I feel personally कि एपर्चर प्रायोरिटी में टाइम कम वेस्ट होता है और मैं ज़्यादा अच्छे से स्टोरी टेलिंग फ़ोटोज़ ले सकती हूँ, पॉसिबिलिटी ज़्यादा बढ़ जाती है, इसीलिए मैं उसको प्रेफर कर रही हूँ। आप आपके एक्सपीरियंस और ट्रायल से समझ जाओगे कि आपका टेस्ट क्या है, आपका स्टाइल क्या है। अब आपने ये सारी चीज़ें सीख ली, सब कुछ है। काफ़ी फोटोग्राफर आ जाते हैं शादी में, सच में होशियार फोटोग्राफर होता है, पर फिर भी यार उस पर कॉन्फिडेंस नहीं बैठता है। मैंने तो अभी तक उसके फ़ोटोज़ देखे भी नहीं है, फिर भी कॉन्फिडेंस नहीं बैठ रहा है। कपड़े, स्टाइल, हेयर स्टाइल, ये सारी चीज़ें भी इंपॉर्टेंट होती हैं। आप क्या पहन के जा रहे हो, आप कैसे तैयार हो रहे हो, आप कैसे उस वेडिंग को रिस्पेक्ट देते हो, ये सारी चीज़ें भी डिटरमाइन करेगी कि भाई ये लग रहा है प्रोफेशनल फोटोग्राफर लग रहा है। ऐसी फील भी आनी चाहिए। जब आप सही से तैयार होगे आपको भी फील आएगा, आपको भी सही लगेगा, शायद आपका जो फोटोग्राफी है उस पर भी इम्पैक्ट करेगा। तो इसका भी ध्यान रखें। I hope आपको ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी है। मैंने अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से आपको ये वीडियो में हो सके उतना ज्ञान बांटा है। Let me know in the comment section आपको किस टाइप के और वीडियोस चाहिए। तब तक के लिए thank you, see you soon.